ये कहानी एक ऐसी टीचर की है जिसे अपने ही स्टूडेंट से प्यार हो जाता है और वो अपने प्यार को पाने के लिए सारी हदें पार कर जाती है। कहानी की शुरुआत एक कॉलेज से होती है, जहां जिम्मी नाम की एक खूबसूरत सी लड़की अपनी क्लास टीचर को एक गिफ्ट देती है। दरअसल जिम्मी की टीचर प्रेग्नेंट थी और वो डिलीवरी के लिए लंबी छुट्टियों पर जा रही थी। टीचर जिम्मी को बताती है कि मेरी जगह नई टीचर मॉली आने वाली है और वो भी बहुत अच्छी है। कुछ देर बाद कॉलेज में नई टीचर मॉली पहुँच गई थी। कॉलेज की प्रिंसिपल मॉली का स्वागत कर उसे कॉलेज दिखाने लगती है। तभी मॉली की नजर बेसबॉल खेल रहे डैनी पर पड़ती है। मॉली को पहली ही नजर में डैनी से प्यार होने लगा था, पर वो ये नहीं जानती थी कि डैनी जिम्मी से प्यार करता है। कॉलेज के बाद जिम्मी जब अपने घर पहुंचती है तो वहाँ उसकी माँ मैरी बहुत परेशान थी, क्योंकि जिम्मी का पिता स्टीवन कोई काम नहीं करता था, जिस कारण घर का खर्च चलाने के लिए मैरी को दो दो नौकरियां करनी पड़ रही थी। अगले दिन मॉली क्लास में सभी से जान पहचान करती है। इस दौरान भी मॉली की नजर डैनी पर ही टिकी हुई थी। क्लास खत्म होने के बाद वो डैनी को एक्स्ट्रा क्लास लेने की सलाह देती है, क्योंकि मॉली को आज उसकी परफॉर्मेंस बहुत कमजोर लगी थी। डैनी उसकी बात मान लेता है और वो मॉली से एक्स्ट्रा क्लास लेने लगता है। उसे पढ़ाते पढ़ाते मॉली उससे कहती है कि अगर तुम्हें अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेनी है तो तुम्हें कल से ही कोचिंग लेनी शुरू कर देनी चाहिए। दरअसल मॉली ये सब डैनी के करीब आने के लिए कर रही थी, पर डैनी उससे कहता है कल से नहीं, कल तो मेरी और जिम्मी की पहली लव एनिवर्सरी है। ये सुनकर मॉली को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। जब डैनी वहाँ से जाने लगता है तो मॉली उससे उसका फोन नंबर ले लेती है। घर आकर भी मॉली डैनी के बारे में ही सोचती रहती है। वो ये सोचने लगती है कि वो डैनी और जिम्मी को कैसे अलग करे। दूसरे दिन मॉली असाइनमेंट देते समय जिम्मी और मॉली की लव एनिवर्सरी खराब करने के लिए जानबूझकर जिम्मी को सी ग्रेड दे देती है। इतने कम ग्रेड्स देखकर जिम्मी उदास हो गई थी। सभी के जाने के बाद जिम्मी मॉली के पास जाकर कहती है कि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मुझे अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन पाने के लिए अच्छे ग्रेड्स मिलना बहुत जरूरी है ताकि मुझे स्कॉलरशिप मिल सके। उसकी बात सुनकर मॉली उससे कहती है कि अगर ऐसी बात है तो तुम यही असाइनमेंट कल ही पूरा करके लाओ ताकि तुम्हारे ग्रेड बेहतर हो सके। ये सुनकर मॉली उसे अपनी लव एनिवर्सरी के बारे में बताती है। मॉली उससे पूछती है कि तुम्हारे लिए क्या जरूरी है, ग्रेड्स या फिर एनिवर्सरी। जिमी असाइनमेंट के लिए हाँ कर वहाँ से चली जाती है और फिर डैनी से आकर मिलती है। वो आज रात के लिए उसे माफी मांगते हुए कहती है कि अच्छे ग्रेड्स पाने के लिए मुझे ये असाइनमेंट पूरा करना ही होगा। डैनी नाराज होकर वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद डैनी को नाराज और अकेला देखकर मॉली उसे अपने साथ खाना खाने को कहती है। अब वो दोनों एक होटल में खाना खा रहे थे और खाना खाते खाते बातें भी कर रहे थे। मॉली बातों बातों में डैनी से उसकी प्यार भरी जिंदगी के बारे में पूछती है, जिस पर डैनी शर्माते हुए उसे जवाब देता है कि अभी तक हम दोनों के बीच कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि जिम्मी इसके लिए अभी पूरी तरह से तैयार नहीं। खाना खाने के बाद मॉली डैनी के करीब आने की कोशिश करती है, पर डैनी उसकी तरफ जरा सा भी ध्यान नहीं देता। अगले दिन जिम्मी डैनी से पूछती है कि तुम कल रात कहाँ थे। उसके पूछने पर जिम्मी उससे झूठ बोलता है कि मैं अपने दोस्तों के साथ था। डैनी का जवाब सुनकर जिम्मी को बहुत बुरा लगता है, क्योंकि जिम्मी को डैनी के दोस्तों ने पहले ही बता दिया था कि वो कल रात हमारे साथ नहीं था उसी रात को वो दोनों अपने किसी दोस्त की पार्टी में आते हैं। जिम्मी की खूबसूरती देखकर डैनी अपने आप को रोक नहीं पाता और उसे कमरे में लाकर उससे प्यार करने लगता है। अब डैनी के बदन में प्यार की आग बढ़ती ही जा रही थी कि तभी जिम्मी उसे बीच में ही रोक कर उसके मूड की ऐसी की तैसी कर देती है। थोड़ी देर बाद मौली खुद ही अपनी गाड़ी को खराब कर डैनी को उसे ठीक करने के लिए अपने घर बुला लेती है। डैनी मौली की गाड़ी ठीक कर देता है, पर गाड़ी को ठीक करने में उसके हाथ गंदे हो गए थे। अब मौली उसके हाथ धुलवाने उसे अपने घर के अंदर ले आती है। हाथ साफ करते करते वो फिर से डैनी के करीब आने की कोशिश करती है। उसका बदन देखकर डैनी भी अपने आप को रोक नहीं पाता और वो दोनों खूब प्यार कर एक दूसरे की जिस्मानी प्यास बुझाते हैं। दरअसल जिम्मी ने डैनी को अभी तक अपने करीब नहीं आने दिया था, इसीलिए वो आज अपने आप को रोक नहीं पाता और अपने टीचर के साथ खूब मजे कर लेता है। कुछ दिनों बाद मौली फिर से जिम्मी को सी ग्रेड देती है, जिसे देखकर जिम्मी सोच में पड़ जाती है कि आखिर क्यों मौली उसे बार बार सी ग्रेड दे रही है, जबकि उसने तो असाइनमेंट बहुत अच्छा किया था। तभी उसकी नजर मौली और डैनी पर पड़ती है, जो एक बंद क्लासरूम में अकेले थे। उन दोनों को इस तरह देखकर जिम्मी को डैनी पर शक होने लगता है। एक दिन जिम्मी डैनी का पीछा करने लगती है। वो देखती है कि डैनी मौली के घर पहुंच गया था। जब डैनी घर के अंदर चला जाता है तो जिम्मी अपनी गाड़ी से उतरकर मौली के घर के अंदर झांकने की कोशिश करती है। घर के अंदर मौली और डैनी प्यार कर रहे थे, जिन्हें जिम्मी देख लेती है। उसे पता चल जाता है कि डैनी उसे धोखा दे रहा है और ये देखकर वो रोते रोते वहाँ से भाग जाती है। डैनी ने भी जिम्मी को देख लिया था, जिसके बाद वो मौली को छोड़कर जिम्मी के पीछे भागता है। वो जिम्मी को रोककर उसे माफी मांगने लगता है। वो उससे कहता है कि मैं कुछ दिनों के लिए बह गया था, मगर आगे से ऐसा कुछ भी नहीं होगा। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ जिम्मी, और मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। उसकी प्यार भरी बातें सुनकर जिम्मी मान जाती है और उसे माफ भी कर देती है। रात को डैनी अपने घर में बैठा टीवी देख रहा था, तभी उसे मौली का मैसेज आता है, मगर डैनी उसके किसी मैसेज का कोई जवाब नहीं देता। अगले दिन कॉलेज में भी डैनी मौली की तरफ जरा सा भी ध्यान नहीं देता। ये देखकर मौली परेशान हो जाती है। अब मौली कुछ सोचकर जिम्मी की सी ग्रेड हटाकर उसे ए ग्रेड दे देती है। ये देखकर जिम्मी उसे कहती है कि तुम ऐसा मत समझना कि तुम्हारे ऐसा करने से मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती है और अपने असाइनमेंट को डस्टबिन में फेंक देती है। थोड़ी देर बाद डैनी जिम्मी से मिलकर उसे कहता है कि मौली मुझे बहुत परेशान करती है, मैं आज रात उससे मिलने जा रहा हूँ ताकि फेस टू फेस बात कर उससे सारे रिश्ते खत्म कर सकूँ। घर जाकर डैनी मौली को मैसेज कर उसे मिलने के लिए बुलाता है। डैनी का मैसेज देखकर मौली बहुत खुश हो गई थी। उसे लग रहा था कि डैनी अभी भी उसे पसंद करता है, मगर जब वो डैनी से मिलने पहुंचती है तो डैनी उसे सारे रिश्ते तोड़ने की बात करता है। वो कहता है कि मैं बस तुम्हारा बदन देखकर बह गया था, जबकि प्यार तो मैं सिर्फ और सिर्फ जिम्मी से ही करता हूँ। ये सुनकर मौली बहुत दुखी होती है। वो डैनी को मनाने की कोशिश करती है, लेकिन डैनी उसे छोड़कर वहाँ से जाने लगता है। डैनी को जाते देख मौली को बहुत गुस्सा आने लगा था और अपने इसी गुस्से के कारण वो अपनी गाड़ी से डैनी को कुचलकर जान से मार देती है। फिर वो डैनी का खून जिम्मी की गाड़ी के बम्पर पर लगा देती है और अपना फोन भी जिम्मी की गाड़ी में ही रख देती है ताकि डैनी के कत्ल का सारा शक जिम्मी पर जाए। अब वो एक मूवी देखने जाती है और मूवी की टिकट को अपने पास संभाल कर रखती है ताकि उसका पुलिस से बचाव हो सके।
अगले दिन मॉली ऑनलाइन जाकर एक मैकेनिक ढूंढती है। फिर मॉली उस मैकेनिक को बहुत सारे पैसे देकर अपनी गाड़ी ठीक करवाती है और साथ ही साथ उसे चुप रहने को भी कह देती है। उधर पुलिस भी डैनी की लाश तक पहुंच गई थी और वो अपनी जांच शुरू कर देते हैं। दूसरी तरफ जैसे ही जिम्मी को डैनी के कत्ल के बारे में पता चलता है तो वो भागकर पुलिस स्टेशन जाती है। उनके पूछने पर जिम्मी उन्हें बताती है कि मुझे हमारी क्लास टीचर मॉली पर शक है, क्योंकि कुछ दिनों से मॉली और डैनी का चक्कर चल रहा था और कल रात डैनी मॉली से मिलकर सब कुछ खत्म करने की बात करने वाला था। जिम्मी का बयान सुनकर पुलिस वाले मॉली से पूछताछ करने उसके घर आते हैं, जहां मॉली उन्हें बताती है कि हमारे बीच ऐसा कुछ भी नहीं था, डैनी तो बस मेरा एक अच्छा स्टूडेंट था। साथ ही साथ वो उन्हें मूवी की टिकट्स भी दिखाती है। मूवी की टिकट्स और मॉली का बिना घबराए बात करना उसे बेगुनाह साबित कर गया था। मॉली ने पुलिस को ये भी बताया था कि उसका फोन चोरी हो चुका है। थोड़ी देर बाद पुलिस शक के आधार पर जिम्मी के घर की तलाशी लेनी शुरू कर देती है। जब वो जिम्मी की गाड़ी चेक करते हैं तो उन्हें गाड़ी के बम्पर पर डैनी का खून नजर आता है, जिसे मॉली ने लगाया था। फिर उन्हें गाड़ी में से मॉली का फोन मिलता है जिसमें डैनी से मिलने का मैसेज था। अब सारे सबूतों को देखकर पुलिस जिम्मी को गिरफ्तार कर लेती है। कुछ दिनों बाद जिम्मी के माता पिता उसे बेल पर रिहा करवा लेते हैं। जिम्मी अपनी माँ को बताती है कि मुझे पूरा यकीन है कि डैनी का कत्ल मॉली ने ही किया है। कुछ देर बाद मैरी जिम्मी के कॉलेज जाकर चुपके से मॉली के पर्स से उसकी गाड़ी की चाबी चुरा लेती है। जब मैरी उसकी गाड़ी की तलाशी ले रही थी तो उसे मैकेनिक का पता मिल जाता है। मैरी जल्दी जल्दी मैकेनिक के पास जाकर उससे पूछताछ करने लगती है, पर वो साफ साफ मना कर देता है कि ऐसी कोई भी गाड़ी और औरत मेरे पास नहीं आई। अब निराश मैरी जैसे ही वहाँ से जाने लगती है तो मैकेनिक की एक कर्मचारी मैरी के पास आकर उसे सब बता देती है। वो उसे बताती है कि कैसे मॉली ने बहुत सारे पैसे देकर अपनी गाड़ी ठीक करवाई। उसने मैरी को तो सब बता दिया था, पर पुलिस के सामने बयान देने से वो मना कर देती है। इसके बाद मॉली घर आकर स्टीवन को मॉली का सच बताती है, जिन्हें जिमी भी सुन लेती है। सच जानकर जिमी मॉली के घर जाने को कहती है, पर मैरी उसे उसके पैर में लगा ट्रैकर दिखाकर उसे कहीं भी जाने से मना कर देती है। ये ट्रैकर पुलिस ने लगाया था ताकि जिमी घर से कहीं बाहर ना जा सके। रात को जब मैरी और स्टीवन सो जाते हैं तो जिमी चुपके से मैरी का फोन और गाड़ी लेकर मॉली के घर की तरफ चल पड़ती है। जिमी मॉली के घर के बाहर पहुंचकर फोन में रिकॉर्डिंग मोड ऑन कर लेती है ताकि जब वो मॉली से उसका जुर्म कबूल करवाए तो सब कुछ रिकॉर्ड हो सके, पर उसका ये प्लान फेल हो जाता है और वो पकड़ी जाती है। अब जिमी उसे सच्चाई बुलवाने के लिए उसे गुस्सा दिलाने की कोशिश करती है। वो उसे बूढ़ी और गंदी औरत कहती है। जिमी उससे कहती है कि डैनी तुम जैसी बुढ़िया से कभी प्यार नहीं कर सकता। इस बार जिमी का प्लान काम कर जाता है और गुस्से में आकर मॉली सारी सच्चाई बक देती है। वो कहती है कि मैंने ही डैनी को मारा था और अब मैं तुम्हें भी मार दूंगी। इतना कहकर वो जैसे ही उसे मारने लगती है तभी पुलिस वहाँ पहुंचकर उसे पकड़ लेती है। दरअसल जैसे ही जिमी अपने घर से बाहर निकली थी तभी पुलिस ने उसे ट्रैक करना शुरू कर दिया था। इससे पहले कि पुलिस वाला मॉली को गिरफ्तार कर पाता, मॉली उस पर वार कर वहाँ से भागने लगती है। अब जिमी जल्दी जल्दी पुलिस वाले की गन निकाल कर मॉली को रोक लेती है। इतने में वहाँ बाकी की पुलिस टीम भी पहुँच गई थी। पुलिस मॉली को गिरफ्तार कर लेती है और बेगुनाह जिमी को रिहा कर देती है। इसी के साथ इस कहानी का यही अंत हो जाता है।